तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक बहुत सिंपल और बहुत आसान है। आज के टॉपिक में हम देखेंगे कि cubic meter क्या होता है और cubic feet क्या होता है और उसे कैसे calculate करते हैं। इसीलिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए और आप अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो इसका बहुत सिंपल सा एग्जांपल है, जैसे स्क्वायर फीट के लिए आप अज्यूम कर सकते हैं, अगर आपके नोटबुक का एक पेज है तो उसके दो मेजरमेंट्स होते हैं। हालांकि उसकी थिकनेस होती है परंतु हम उसे कंसिडर नहीं करते फिलहाल के लिए। हम उसकी देखते हैं दो बाजू, एक उसकी लेंथ और एक उसकी विड्थ। तो इन दो चीज़ों का कैलकुलेशन करने के बाद आप हमको स्क्वायर मीटर या फिर स्क्वायर फीट का मेजरमेंट्स मिल जाते हैं। तो cubic feet में बेसिकली होता है यह है कि cubic feet में या फिर cubic meter में हमें तीन मेजरमेंट्स ज़रूरी होते हैं, एक लेंथ, विड्थ और हाइट। इन तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है और बहुत आसान है इसका कैलकुलेशन। अगर आप cubic feet में निकालना चाहते हो तो आपके सभी मेजरमेंट्स फीट में होने चाहिए और अगर आप cubic meter में निकाल रहे हो तो आपके सभी मेजरमेंट्स मीटर में होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल के लिए हम एकदम आसान सा एग्जाम्पल अगर हम लेंगे, अगर हमारा एक क्यूब है जिसकी हाइट है तीन मीटर, जिसकी विड्थ है तीन मीटर और जिसकी लेंथ है तीन मीटर, तो इन तीनों को सिर्फ मल्टीप्लाई करना है आपको, तो आपका आंसर आ जाता है 27 cubic meter. तो ये आया आपका आंसर। हाइट, लेंथ, विड्थ, ये सभी चीज़ें अगर भी चेंज होती है तो आपको सिर्फ इन तीनों को मल्टीप्लाई करना है तो आपका आंसर आ जाता है। उसी तरह cubic feet के बारे में भी अगर हम फॉर एग्जांपल के लिए लेंगे तीन फीट छः इंच बाई तीन फीट छः इंच बाई तीन फीट छः इंच, अगर ये हमारे क्यूब का मेजरमेंट्स है, इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे हमारे इक्वेशन को, याद रखिए इंचेस को हम फीट में कन्वर्ट करेंगे तो हमारा इक्वेशन आता है 3.5 multiply 3.5 multiply 3.5 is equal to 42.875 cubic feet. तो यह आया हमारा आंसर। बहुत आसान और बेसिक सी चीज़ है। आपको सिर्फ ध्यान में ये रखना है कि आपको तीन चीज़ें ज़रूरी होती है cubic feet में या फिर cubic meter में। आपको इन तीनों को मल्टीप्लिकेशन करना है या फिर आसान भाषा में गुणाकार करना है तो आपको आपके मेजरमेंट्स, आपको आपका cubic feet या फिर cubic meter मिल जाता है। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो। ये वीडियो बहुत ही आसान और ये वीडियो आपको कैसा लगा आप नीचे कमेंट कर सकते हो और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए। धन्यवाद।